आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is under which of the following category the given structure of amino acid can be classified. Okay, अब यहाँ पर हमें एक amino acid का डायग्राम दे रखा है। ओके, ये एक amino acid का क्या है, डायग्राम है। अब यहाँ पर हमको बताना है कि ये गिवन ऑप्शन में से एसिडिक है, basic है, न्यूट्रल है या फिर कोई भी नहीं है। ओके, अब ये जो amino acid यहाँ पर डायग्राम में हमने लगा रखा है, ये कौन सा amino acid है? That is glute acid. Okay, कौन सा amino acid है? ग्लूटामिक एसिड। अब यहाँ पर सबसे पहले हम amino acid की बात कर लेते हैं। amino acid की अगर हम बात करें तो ये एक basic यूनिट होते हैं किसके? प्रोटीन के। ओके, और इन्हीं amino acid से मिलकर बनता है क्या? प्रोटीन। टोटल 20 तरीके के amino एसिड्स होते हैं, एक दूसरे से जुड़ के प्रोटीन का निर्माण करते हैं। ग्लूटामिक एसिड की अगर हम बात करें तो ये भी हमारे amino acid है और ये बनाते हैं प्रोटीन्स। ये कैसे amino acid होते हैं? तो ये होते हैं non essential amino acid. Okay, दो तरीके के amino एसिड्स होते हैं, इसेंशियल एंड नॉन इसेंशियल। तो ये नॉन इसेंशियल टाइप का amino acid होता है, यानी ये ऐसे amino acid होते हैं जो कि हमारी बॉडी के अंदर क्या होते हैं, सिंथेसाइज्ड होते हैं। यानी ऐसे amino acid जो हमारी बॉडी के अंदर खुद सिंथेसाइज हों उन्हें हम बोलेंगे नॉन इसेंशियल, और ऐसे amino acid जो हमारी बॉडी के अंदर सिंथेसाइज नहीं होते हैं उन्हें हम बोलते हैं क्या, इसेंशियल amino acid, जिनका हमें बाहर से भोजन के जरिए लेने की ज़रूरत होती है। Non essential amino acid total 10 होते हैं and essential amino acid total 10, यानी टोटल कितने amino acid हो गए, 20 amino acid. अब ये तो हमने बात कर ली ग्लूटामिक एसिड की। अब अगर हम यहाँ पर amino acid के स्ट्रक्चर के बारे में भी जान लें तो amino acid की अगर हम बात करें तो ये जैसे कि हमने बताया basic यूनिट है प्रोटीन का। amino acid कैसे बनते हैं ये हम जान लेते हैं। Okay, so amino acid contain करता है कार्बन एटम। ओके, ये कंटेन करता है क्या, कार्बन एटम। अब ये जो कार्बन एटम होता है ये बिल्कुल मिडिल में होता है। ओके, कार्बन एटम बिल्कुल मिडिल में होता है। डायग्राम में हम देख रहे हैं ये कार्बन एटम जो कि बिल्कुल बीच में है। अब इस कार्बन एटम से तीन केमिकल ग्रुप्स अटैच्ड होते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये कार्बन हम सही से लिख लेंगे। यहाँ ये जो कार्बन एटम है यहाँ से तीन ग्रुप्स अटैच होते हैं। ओके, तीन ग्रुप। अब कौन-कौन से तीन ग्रुप हैं इससे अटैच्ड होंगे? तो यहाँ पहला जो ग्रुप होता है उसको हम बोलते हैं अमाइन ग्रुप। ओके, पहला ग्रुप होता है अमाइन ग्रुप। अमाइन ग्रुप को हम कैसे लिखते हैं? ये होता है हमारा एन एच टू।
ये पहला ग्रुप हो गया। दूसरे ग्रुप की अगर हम बात करें तो वो होता है कार्बोक्सिल ग्रुप। ओके, दूसरा जो ग्रुप होता है ये होता है कौन सा? कार्बोक्सिल ग्रुप है। सेकेंड ग्रुप कार्बोक्सिल ग्रुप को हम लिखते हैं सी डबल ओ एच से, जो कि कार्बन से अटैच्ड होता है। तीसरा जो ग्रुप होता है उसको हम बोलते हैं क्या? आर ग्रुप। और ये जो आर ग्रुप है ये वेरिएबल होता है, इसकी वजह से ही तरह तरह के अमीनो एसिड्स होते हैं। ओके, तो ये तीन तरीके के ग्रुप हमने यहाँ पर बताए अमीनो एसिड स्ट्रक्चर में। सबसे बीच में यहाँ पर कार्बन है जैसा कि हमने बताया। फर्स्ट ग्रुप की अगर हम बात करें तो फर्स्ट ग्रुप हमारा होता है carboxylic acid group. Okay, first group होता है कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप और इसी की वजह से इस अमीनो एसिड का जो नेचर है ये क्या है? एसिडिक है। ओके, सेकंड ग्रुप की अगर हम बात करें तो ये हमारा है amino group. Okay, second group क्या है? एमिनो ग्रुप है। थर्ड ग्रुप हमारा नीचे लगा हुआ है और ये हमारा होता है आर ग्रुप, जिसकी वजह से ये वेरिएबल होते हैं अमीनो एसिड्स। तो ये तीन ग्रुप हमने बता दिए। यहाँ पर अगर under which of the following category the given structure of amino acid can be classified, तो ये कैसा होगा? एसिडिक होगा। ऑप्शन वन यहाँ से करेक्ट आंसर है, बाकी के ऑप्शंस यहाँ पर रॉन्ग हो जाएंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।